कमज़ोर लोगों पर ही ज़्यादातर उंगलियां उठती है।
हम्म।
यदि वो मजबूत होते तो किसी की हिम्मत नहीं जुटती, लेकिन आज उन्होंने खुद अपना स्पष्ट किया कि मैं दलित विधायक हूं, इसलिए मेरे ऊपर ज़्यादा उंगली उठ रही।
हम्म।
तो मान कर चलिए कि दलित पिछड़े अति पिछड़े के ऊपर ज़्यादा उंगली उठता है और जो दबंग लोग हैं उस पर कोई उंगली उठाने वाला नहीं।
हम्म।
गलत तो इतने हो रहे हैं देश के अंदर, लेकिन उस पर कोई उंगली उठाने वाला नहीं। जब वो गठबंधन नहीं करे तब बीस साल से उनके पिछवा पिछवा का घूम रहे थे, मलाई खा रहे थे लोग।
हम्म।
और जब वो मलैया मिलना बंद हो गया तो अब इन लोगों को अब सोच रहे कि अब करे तो क्या करे। उदयनारायण राजभर ये मोदी जी के सिद्धांत पर काम कर रहे हैं।
हम्म।
मोदी जी ने भी कहे थे जब प्रधानमंत्री बने थे कि ना हम खाएंगे ना खाने देंगे। बिहार में उनकी आने की जरूरत नहीं थी, उत्तर प्रदेश में ही अस्सी लोकसभा पर प्रचार कर रहे थे।
हम्म।
बिहार में उनके टोटल नेताएं प्रचार करने में लगे हुए थे।
हम्म।
जिसको विरोध करना है वो अपने घर बैठ के विरोध करते रहे। ओम प्रकाश राजभर जी को विरोध करने वाले यदि लाखों हैं तो उनको पसंद करने वाले करोड़ों हैं।
हम्म। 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 हम्म।
आप समझ लीजिए कि चाहे जितने भी विरोध कर लें, आप विरोध करने से कुछ फायदा नहीं है।
हम्म। हम्म।
वो अपना डफली घर बजाते रहे, कुछ होने जाने वाला नहीं।
दोस्तों, ओपी राजभर यानी ओम प्रकाश राजभर की जो पार्टी सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी है, आपको बता दूं कि लगातार ओपी राजभर के जो बड़े नेता हैं उनकी पार्टी है, जिस तरीके से चुनाव में उनकी पार्टी को हार का सामना करना पड़ा, हार के बाद जो है उनके एक विधायक आपको बता दूं बेदीराम पर जो है नीट के पेपर लीक का आरोप लगा और उनकी पार्टी जो है लगातार आपको बता दूं कि आरोपों से घिरती हुई नजर आ रही है। और बहुत सारे सवाल हैं जिसको लेकर हम पहुंचे हुए हैं सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के प्रदेश कार्यालय में और हमारे साथ बातचीत करने के लिए सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के प्रदेश पूर्व प्रदेश अध्यक्ष कह सकते हैं, चूंकि अब तो भंग हो चुकी है, आ, आ, बिहार की और उत्तर प्रदेश की प्रदेश कमेटी भंग हो गई है। तमाम सवालों का जवाब लेंगे और पहले तो स्वागत है सर।
बहुत बहुत आपके भी चैनल को बहुत बहुत बधाई हो, जो आज बहुत दिनों के बाद आज हमारे प्रदेश कार्यालय पहुंचे हैं।
आपकी पार्टी जो है मुसीबत में सर घिरती हुई दिख रही है। घोसी में आपकी पार्टी का हार हुआ, अभी आपके नेता पर जो है बड़ा आरोप लगा है नीट पेपर लीक के मामले में, क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, ये जो है लोकतंत्र है और लोकतंत्र में जो भी व्यक्ति आगे बढ़ता है उसके ऊपर ज़्यादातर कोई ना कोई नए नए ब्लेम लगते रहते हैं और उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे नेताजी तो ये कह दिए कि कोई भी साबित करके दिखाए, लेकिन उसमें सीबीआई जांच की किसी भी प्रकार की कोई दोषी नहीं पाया गया और ना कोई भी इस तरह का कोई बातें हैं।
हम्म। हम्म।
ये फिजूल का लोग अफवाह उड़ा रहे हैं। अभी
एक वीडियो भी छोटा सा क्लिप वायरल हो रहा था बेदीराम का, जिसमें वो नीट से संबंधित जो है बात कर रहे थे, जिस वीडियो के बारे में खुद बेदीराम कहें कि ये फर्जी वीडियो है, इस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, वीडियो तो आज देखिएगा किसी न किसी का इधर से उधर जोड़ करके वीडियो खास करके मीडिया वाले चला रहे हैं और कमज़ोर लोगों पर ज़्यादातर उंगलियां उठती है।
हम्म। हम्म।
आप ही के चैनल वाले ने चलाए थे कि बेदीराम जो है अरेस्ट हो गए हैं और बेदीराम आज पूरे क्षेत्र में अपने घूम रहे हैं, आए दिन अपने जो है लोगों के बीच में जाकर समस्या को घूम घूम करके देख कर उसको समस्या को समाधान करा रहे हैं और लोग कह रहे हैं वो अरेस्ट हो गए हैं।
हम्म। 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 हाँ, मीडिया में बिल्कुल आपको प्रूफ दे देंगे, मीडिया में चल रहा है कि गिरफ्तार हो गए वो।
देखिए, मीडिया आज कुछ ऐसी मीडिया है जो हवा हवाई में उड़ रही है, कुछ उसको पता तो है नहीं, जो आ गया जो मिल गया वो चलाना शुरू कर देता।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसीलिए अभी देखिए खास करके यूट्यूब चैनल वाले पर बहुत ज़्यादा ब्लेम लगे हैं, बहुत चैनल बंद हो रहे हैं।
हम्म।
कारण क्या है कि जो चीज़ चलाना चाहिए वो नहीं चला पा रहे हैं और जो नहीं चलाना चाहिए वो चला पाए।
हम्म।
मैं तो कहता हूँ उन लोगों पर एफ I R होना चाहिए जो बेदी राम जी को दिखाया कि वो अरेस्ट हो गए हैं और बेदी राम जी खुलेआम घूमकर अपने अपने जखनिया विधानसभा क्षेत्र का समस्याओं का समाधान कर रहे हैं।
हम्म।
तो गलती किसकी है, ये दोष कौन है? खास करके मीडिया वाला सब दोषी हैं जो इस तरह की अफवाहें हमारे पार्टी के जो फैला रहे हैं। अब
तो उनको दलित होने की वजह से ऐसा किया जा रहा है क्या सर?
हमने पहले ही कहा कि कमज़ोर लोगों पर ही ज़्यादातर उंगलियां उठती है, यदि वो मजबूत होते तो किसी की हिम्मत नहीं जुटती।
हम्म। हम्म।
लेकिन आज उन्होंने खुद अपना स्पष्ट किया कि मैं दलित विधायक हूँ इसलिए मेरे ऊपर ज़्यादा उंगली उठ रही। तो मान कर चलिए कि दलित पिछड़े अति पिछड़े के ऊपर ज़्यादा उंगली उठता है और जो दबंग लोग हैं उस पर कोई उंगली उठाने वाला नहीं।
हम्म।
गलत तो इतने हो रहे हैं देश के अंदर, लेकिन उस पर कोई उंगली उठाने वाला नहीं है। लेकिन बेदी राम जी जान रहे हैं कि इनका जनाधार और पार्टी के जनाधार तेजी से बढ़ रहा है, तो किसी न किसी ब्लेम लगाकर पार्टी के जनाधार को रोका जाए।
हम्म।
लेकिन ये अब होने वाला नहीं है, पार्टी दिन दुगुना रात चौगुना आगे की तरफ जा रही है।
इसके साथ आप एक और आपके नेता ओपी राजभर जी का जो है वीडियो वायरल हो रहा था, जिस वीडियो में नेताजी का ये कह रहे थे कि तुम जो है एग्जाम देकर आओ, जो एडमिट कार्ड आता है ना, उसके बाद जो है अगर नौकरी लेनी है तो हमसे संपर्क कर लो। ये वीडियो आपने भी शायद देखा होगा, ट्विटर पर वायरल हो रहा था, वो वीडियो आपको भी दिखा देंगे हम।
देखिए देखिए मेरे कहने का मतलब है वो लोगों को मनोबल बढ़ाते हैं। हमारे नेताजी ये कहते हैं कि देखो पढ़ाई लिखाई को और पढ़ लिख करके आगे बढ़ो और जहाँ भी हमारे जैसे लोगों की जरूरत पड़े हमें याद करो।
हम्म। हम्म।
तो ये बात उन्होंने कहा है और आज भी मैं वो चीज़ के कह रहा हूँ।
वो सही कहे थे,
लेकिन ये नहीं वो कहे कि आ करके जा करके हम पेपर दे देंगे तुम हल करके पास हो जाना।
वो बोले कि हम नौकरी लगवा देंगे।
उन्होंने क्या पढ़ के, अरे पढ़े लिखे रहेगा जो वो अपना परीक्षा देगा पास होगा तो क्यों नहीं नौकरी मिल रही उसको, क्यों नहीं मिलेगी नौकरी?
हम्म।
आज वो दलित को, अति पिछड़े को और पिछड़े की लड़ाई लड़ने वाले माननीय श्री ओम प्रकाश राजभर जी ने उनके बच्चे को हौसला दे रहे हैं कि यदि जहाँ तुमको समझ में आए हमको याद कर लेना, हम भी जहाँ तक हो सकता है तुमको मदद करेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
और उस मदद के लिए उन्होंने हर बच्चे के साथ खड़े हैं। कल आप देखे होंगे हमारे नेताजी ने छोटे-छोटे बच्चों को अपना जो है कॉपी किताब कलम दे करके उनको हौसला बुलंद कर रहे थे।
हम्म।
तो नेताजी का सोच है कि जो गरीब तबके के बच्चे हैं उसको आगे बढ़ाने का।
हम्म। और नौकरी लगवाएंगे।
बिल्कुल लगवाएँगे जब सरकारी।
तो आप समर्थन करते हैं, लोग तो इसको विरोध में उतर रहे हैं कि देखो ये तो नौकरी लगवाने की बात कर रहे हैं।
अरे भाई देखिए, ये जो वो नहीं कर रहे हैं, ये जब बच्चा नौकरी करेगा तभी उसकी समाज तरक्की करेगा।
हाँ।
वो तो बच्चों का हौसला दे रहे हैं कि नहीं भाई आप नौकरी करो।
मतलब वो वो पॉजिटिव सेंस में कहें लेकिन इसको नेगेटिव सेंस में लिया जा रहा है।
देखिए हमने क्या किया, निगेटिव बोलने वाले बोलते रहेंगे।
हम्म।
ओम प्रकाश राजभर जी आगे बढ़ना है वो बढ़ते रहेंगे, उनकी जनाधार को कोई नहीं रोक सकता।
सर बिहार में आपकी पार्टी का जो है किसी के साथ गठबंधन नहीं था, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं बहुत सारे जो है आपके कह सकते हैं पार्टी के ही कुछ लोग हैं जो कि आपके विरुद्ध जो है पार्टी के विरुद्ध जो है जाकर अपना एक नया जो है संगठन कर रहे हैं, बना रहे हैं। और उनका कहना है कि जब जो है हम नेता के साथ हैं और नेता जो है गठबंधन नहीं कर रहा है तो फिर हम करें तो क्या करें, इसलिए वो लोग नया बना रहे हैं। तो क्या कहेंगे ऐसे लोगों के बारे में?
जो इस तरह की बात कर रहा है उससे जाकर कभी सवाल कर लीजिएगा
हम्म। हम्म।
कि जब वो गठबंधन नहीं करे तब बीस साल से उनके पिछवा पिछवा कहाँ घूम रहे थे, मलाई खा रहे थे लोग।
हम्म।
और जब वो मलैया मिलना बंद हो गया तो अब इन लोगों को अब सोच रहे कि अब करे तो क्या करे।
हम्म।
उदयनारायण राजभर ये मोदी जी के सिद्धांत पर काम कर रहा है।
हम्म।
मोदी जी ने भी कहे थे जब प्रधानमंत्री बने थे कि ना हम खाएँगे ना खाने देंगे।
हम्म।
उसी प्रकार से उदयनारायण राजभर जी ये प्रदेश अध्यक्ष बने, उसी दिन मैंने कहा था कि इस पार्टी के अंदर न गलत होने नहीं देंगे, जो भी गलत करेगा कतई उसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
जिसकी देन है कि पार्टी दिन दुगुना रात चौगुना पार्टी बिहार के धरती पर आगे बढ़ती चली गई और इस जनाधार की किसी की औकात नहीं है कि रोक सकता है।
हम्म। हम्म।
जितना बोलना है मुंह तो है बोल लेंगे।
हम्म। हम्म।
उन्हीं लोगों से पूछिएगा जो उछड़ रहे हैं, बीस साल पार्टी ले चला है लेकिन उनको पता भी नहीं है कि बिहार में पूछिएगा कितना जिला है, वो भी नहीं पता होगा कि कौन जिला है या कहाँ है।
हम्म। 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 लेकिन लेकिन सर उनका भी तो सवाल एक तरीके से सही ना है, आखिर गठबंधन ना हो तो लोग किसको वोट करें सर?
देखिए, जब गठबंधन जो हम लोगों का ये सेंट्रल का चुनाव था, हमारे नेताजी का आदेश था कि पूरे बिहार में हम लोग एनडीए को समर्थन करें।
हम्म। हम्म।
हमारे टोटल कार्यकर्ताओं ने एनडीए को समर्थन किया, ईमानदारी से उसको एक एक वोट डलवाने का काम किया।
तो आपके नेताजी काहे नहीं एक एक बार भी जो है लोकसभा के चुनाव में बिहार में दिखे, मोदी जी के साथ भी उनका फोटो दिखा लेकिन मंच पर वो नहीं दिखे कहीं भी।
बिहार में उनकी आने की जरूरत नहीं थी, उत्तर प्रदेश में ही अस्सी लोकसभा पर प्रचार कर रहे थे।
हम्म।
बिहार में उनके टोटल नेताएं प्रचार करने में लगे हुए थे।
हम्म।
जिसको विरोध करना है वो अपने घर बैठ के विरोध करते रहे।
हम्म।
ओम प्रकाश राजभर जी को विरोध करने वाले यदि लाखों हैं तो उनको पसंद करने वाले करोड़ों हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप समझ लीजिए कि चाहे जितने भी विरोध कर लें, आप विरोध करने से कुछ फायदा नहीं है।
हम्म। हम्म।
वो अपना डफली घर बजाते रहे, कुछ होने जाने वाला नहीं है।
ठीक है, तो मान लेते हैं चौबीस में नहीं हुआ तो पच्चीस में जो विधानसभा का चुनाव होने वाला है उसमें क्या लगता है सर, अलायंस हो पाएगी या फिर इस चौबीस की तरह ही होगा?
अब हम उन्हीं लोगों से पूछ कर अलायंस करेंगे जो बनाने जा रहा है, कह रहे हैं कि पार्टी बनाने जा रहा है, जिसको खाने का औकात नहीं है वो पार्टी बनाने जा रहा है। जो आज 20 साल जा जा करके 10 रुपया की ज़रूरत है तो जाएगा कार्यालय पर मांगने के लिए, वो कहता है कि पार्टी बना लेंगे। अभी जो पार्टी बनाना इतनी आसान नहीं है, पार्टी बना करके ना चलाना बड़ी मुश्किल का चीज़ है।
हम्म। हम्म।
जिसको एक ज़िले से दूसरे ज़िला जाने के लिए औकात नहीं है, वो कह रहा है कि हम लोग पार्टी बना लें। अरे पार्टी बना करके तुम आगे बढ़ना चाहते हो तो बढ़ करके तो दिखाओ, तब पता चलेगा कि क्या होता है पार्टी।
हम्म। नहीं, लोकतंत्र में तो सबको अधिकार है बना सकते।
अरे बनाओ भाई, पार्टी बनाओ, जो भी करना है वो बनाओ, हम लोग उसका कहाँ रोक रहे हैं।
हम्म। लेकिन
जिस जिसको बनाना है बनाकर पार्टी आगे बढ़े।
तो सवाल सर ये है कि आखिर 25 में अलायंस होगा या नहीं होगा, सीटें मिलेगी या नहीं मिलेगी?
जब हम लोगों की अपनी तैयारी मैं खुद कर रहा हूँ, किस तरह से हमको तैयारी करना है, और इस तैयारी को आपको इसका रिजल्ट आपको बहुत जल्द दिखाई देगा बिहार के अंदर।
तो अलायंस होगा, सीटें मिलेगी,
बिल्कुल मैं अलायंस में चुनाव लड़ूं, ऐसे ही रहेंगे क्या? ऐसे ही रहेंगे।
मतलब सीटें मिलेगी, दर्शकों को बताइए।
जब जब गठबंधन का मतलब क्या होता है, हमको जो है कि सीट मिलेगा।
हम्म।
ये सेंट्रल का चुनाव था, मुझे एक सीट मिला था उत्तर प्रदेश में घोसी के लोकसभा, जिसके वजह से हम लोगों का तत्कालिक यहाँ बिहार में सीट नहीं मिल पाया और उसी के वजह से हम लोग यहाँ चुनाव नहीं लड़ पाए।
हम्म। हम्म।
और 25 की हम लोग तैयारी कर रहे हैं, रात दिन हम लोग संगठन को मजबूत करने में लगे हैं। बिहार के अंदर दम खम के साथ पार्टी यहाँ पर चुनाव अपना लड़ेगी।
सर अगला मेरा सवाल है कि हाथरस में जिस तरीके से घटना हुई है कि सत्संग में बहुत सारे लोग गए थे, 208 से अधिक लोगों की जो है मौत हुई है, इस पर आप क्या कहेंगे?
अब हाथरस में गए हैं जो भी वहाँ पे, पहले तो मैं यही कहूँगा अपने देशवासियों से कि पहले अंधभक्ति से दूर हो जाइए।
हम्म। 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 हम्म।
आप लोगों को विश्वास जब जो करना है तो कम से कम अपने पुराने जो हैं उनसे अपना सीख लेना चाहिए, बाबा साहेब से सीख लेना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
उन्होंने ये अंधविश्वास से बहुत दूर रखा है आपको, फिर भी आप उसी को काम करने जा रहे हैं।
हम्म।
यदि बाबा दादा जो वो इसे बाबा लोग ही आपके भला कर सकते हैं तो ये बताइए फिर स्कूल में बच्चों को भेजने की क्या ज़रूरत है?
हम्म। हम्म।
वो बाबा से आशीर्वाद ले लीजिए, आपका बच्चा जो है इंजीनियर बन जाएगा, आपका बच्चा डॉक्टर बन जाएगा, आपका बच्चा डीएम बन जाएगा, आपका बच्चा विधायक बन जाएगा, आपका बच्चा सांसद बन जाएगा, आपका बच्चा मंत्री बन जाएगा। अरे ऐसे ढोंगसले से दूर रहिए।
हम्म।
वही आज वो अपना जिम्मेदारी लेने से भाग रहा है कि नहीं हमारा इसमें कोई दोष नहीं है।
हम्म। हम्म।
अरे भैया दोष नहीं है तो तूने भीड़ जुटाया, इस भीड़ में इतने लोगों की जो है जाने गई, इसका जिम्मेदारी कौन लेगा? ये सारे जिम्मेदारी ऐसे ढोंगी बाबा का है।
ये आपके हिसाब से ढकोसला लग रहा है, ढोंगी बाबा हुए हैं,
अरे भैया वही नहीं, जितने हैं सब ढोंगी है, जितने हैं सब ढोंगी है, सब अपने अपने दाल।
सब ढोंगी हैं, सब बाबा ढोंगी हैं जो वे हैं।
हम लोग किसी बाबा दादा को मानते नहीं है, हम लोग विश्वास करते हैं जो अपने कर्म पे, अपना जो अच्छा कर्म करिए उसी में सारे चीज़ आपका छुपा हुआ।
हम्म। आप बड़ा बात बोल रहे हैं, अपने नेताजी की तरफ बोल रहे हैं। पहले भी आपके नेता जो ऐसे ही बोलते थे, लेकिन अभी तो अलायंस में हैं आप लोग और आपकी जो मुख्य जो पार्टी है भाजपा जो हिंदुत्व का नारा देती है और इस सब चीज़ का तो बढ़ावा देती है।
देखिए हम देखिए, हमको उससे कोई लेना देना नहीं है, जो सच्चाई है वही उदयनारायण राजभर आपके बीच में बोल रहा है और वो मैं हमेशा बोलता रहता हूँ।
हम्म। हम्म।
मैं कभी भी ऐसे बाबाओं पर भरोसा नहीं करता हूँ।
हम्म।
बहुत से पहले राम रहीम आए, कौन कौन आए, सब उनके आसाराम आए, सब लोग उनके इतने जो भक्त थे, कहते थे इनसे बड़ा कोई बाबा है ही नहीं है।
आसाराम हम्म।
आज देखिए सारे लोग जेल में जाकर सड़ रहे हैं। इसका भी जांच करिए, कई ठो रेप केस में है, ये भी जेल चला जाएगा आज यदि जांच कर दीजिए तो और जाएगा, ज़्यादा दिन है जाए।
हम्म। जेल में जाना चाहिए।
ऐसे लोगों को तो जेले में ही रहना चाहिए, बाहर रहने की कोई ज़रूरत ही नहीं है।
हम्म।
और देखिएगा जरूर एक दिन एक दिन एक जेल में जाएगा, मैं आपको बता रहा हूँ।
सर, भीम आर्मी चीफ और आज़ाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आज़ाद जी, जब पिछला विधानसभा का चुनाव उत्तर प्रदेश में हो रहा था तो आपके नेता ओपी राजभर जी के सामने जो है रोने का काम किए थे और आंसू बहाए थे। आज चंद्रशेखर आज़ाद जो है नगीना लोकसभा सीट से देश के सबसे बड़ी पंचायत में पहुंच गए हैं, इस पर क्या आपकी सोच है, क्या सोचते हैं उसके बारे में?
बहुत अच्छी बात है, कम से कम एक दलित का लड़ने वाला लड़ाकू नेता अपना जो है कि बड़ी पंचायत में पहुँचे, अपने समाज की लड़ाई लड़ें।
हम्म। हम्म।
यही हम लोग की शुभकामनाएं हैं कि अपना आगे बढ़ते रहें और जो गरीबों वंचित शोषित समाज की लड़ाई लड़ते रहें, यही हमारी शुभकामनाएं उनके साथ हैं।
हम्म। हम्म। चूँकि सत्ताईस में भी उत्तर प्रदेश में चुनाव होने वाला है, आपके नेता जो है चौबीस में कह रहे थे कि बहन जी अगर साथ आती हैं तो मिलकर काम करेंगे, तो क्या लगता है कि अगर बहन जी सत्ताईस में सबको अगर बुलाती हैं तो ओपी राजभर जी का चांस बनता है आने के लिए?
देखिए, ये हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष महोदय जी का एक बात है।
हम्म।
हम लोग प्रदेश के नेता हैं, प्रदेश के बारे में यदि पूछेंगे तो मैं प्रदेश के बहुत बढ़िया से जानता हूँ कि मुझे करना क्या है।
हम्म। हम्म।
और राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का जो विचार होगा, जो पार्टी का उनका निर्णय होगा, उदयनारायण राजभर उनकी पूरे बिहार की कमेटी, पूरी पार्टी का एक एक कार्यकर्ता मानने के लिए तैयार है।
हम्म। अभी चूंकि सर प्रदेश कमेटी आपकी भंग हुई है, कहाँ कहाँ की भंग हुई थोड़ा बताइए।
उत्तर प्रदेश और बिहार के दो स्टेट की कमेटी पूर्ण रूप से भंग कर दी गई है।
तो ये कब तक फिर बनेगी?
कमेटी का काम शुरू हो गया है, कमेटी का काम बनना शुरू हो गया है।
भंग हुई, लेकिन सवाल सबसे ये है कि भंग हुई क्यों, क्या जरूरत पड़ी भंग होने की?
देखिए, ये पार्टी का रूल होता है, समय समय पर पार्टी को जो है कमेटी को भंग करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि हर कार्यकर्ताओं को एक अच्छा सा मौका मिले, वो भी आगे बढ़े।
हम्म। हम्म।
ये पार्टी के तो मैं बधाई देता हूँ अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष महोदय जी का और राष्ट्रीय प्रमुख महासचिव जी को कि बहुत अच्छे समय पर उन्होंने कमेटी को भंग किया।
हम्म। हम्म।
जिस दिन से वो कमेटी को भंग किए हैं उस दिन से बहुत लोगों के अंदर बेचैनी बढ़ गया कि अब क्या होगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो काम करने वाला है आज भी काम कर रहा है, अपने धरातल पर काम कर रहा है और काम करके अपनी पार्टी को मजबूत करने में लगा है।
हम्म। 2025 चुनाव को लेकर, विधानसभा चुनाव को लेकर यहाँ पर तेजस्वी यादव भी जो है कमर कस चुके हैं और हर जगह जो है कैंपेनिंग करना जो है अपने जो उनके बड़े-बड़े लीडर हैं भेज दिए हैं कैंपेनिंग में और उपचुनाव में भी लग गए हैं। तो 25 चुनाव से पहले अभी जो उपचुनाव होने वाला है, उपचुनाव के बारे में आपकी पार्टी क्या सोच रही है?
सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी बिहार के अंदर पाँच सीट का चुनाव हो रहा है, एक सीट पर तो अभी तुरंत अब उसका वोटिंग भी होगा और चार सीट जो बच रहा है, चार सीट में दो सीट पर सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी अपने दमखम के साथ चुनाव लड़ेगी।
हम्म। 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 हम्म।
रामगढ़ विधानसभा और तरारी विधानसभा पर हमारे कार्यकर्ता लगे हुए हैं, उसी को तैयारी को लेकर हम लोग भी रात दिन अपने लगे हुए हैं।
हम्म।
बहुत जल्दी देखिएगा कि हम लोग रामगढ़ में दिखाई देंगे और हमारे तमाम नेता वहाँ कैंपिंग कर रहे हैं आज भी, और वहाँ पर अपने कैंडिडेट हमारे बहुत जल्दी घोषणा राष्ट्रीय अध्यक्ष महोदय जी बिहार के धरती पे चौदह तारीख को, इसी चौदह तारीख को आ रहे हैं और चौदह तारीख के बाद हम आपको वहाँ कैंडिडेट दोनों जगह का घोषणा कर देंगे।
हम्म। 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 उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव और बिहार में तेजस्वी यादव, इन दोनों लोगों के साथ आपकी पार्टी का टक्कर है और आपके नेता भी जो है, आपके नेता के खिलाफ में इन्हीं पार्टी के लोग जो है ज़्यादा बोलते हैं, तो टक्कर होगी सर इस बार?
देखिए, बोलने वाले को बोलने दीजिए, हम लोगों को बोलने वाले को हम लोग रोक नहीं सकते, उसको हम लोग लड़ करके जवाब देते हैं।
हम्म। हम्म।
हम अपनी कार्यशैली से उनको जवाब दे सकते हैं, उनके जुबान से जुबान हम लगाते रहेंगे तो कभी भी जवाब नहीं दे सकते, क्योंकि कुछ ऐसे लोग होते हैं जो बैठ कर केवल अपना बोलने का ही काम करते हैं, उसको कुछ करना नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
यदि पार्टी को तोड़ने का यदि कोई काम करता है तो वैसे ही लोग होते हैं हर पार्टी में जो बोल बोल कर अपने पार्टी को डैमेज करते हैं।
हम्म।
देखिएगा, तेजस्वी यादव जी जितना मेहनत करते हैं, शायद उनके कार्यकर्ता उतना मेहनत करता तो हम बिहार का मुख्यमंत्री हो जाते, लेकिन वो ऐसे कुछ नेता हैं जो बोल करके उनको डैमेज करने में लगे रहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मैं तेजस्वी जी से भी भी कहूँगा कि ऐसे कार्यकर्ताओं से सावधान रहने की ज़रूरत है।
हम्म।
यदि आपको आगे बढ़ना है तो ऐसे लोग आपके साथ रहेंगे तो कभी भी आगे नहीं जा सकते। किसी पर टीका टिप्पणी करके आपकी पार्टी आगे नहीं जा सकती है। सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के नेता कार्यकर्ता किसी पर टीका टिप्पणी नहीं करता है, अपने काम पर भरोसा करता है।
हम्म। हम्म।
2025 में दमखम के साथ इस बिहार के धरती पर चुनाव लड़ा जाएगा।
जातिगत जनगणना का जब रिपोर्ट आया था तो आप लोगों ने नीतीश कुमार के खिलाफ में बहुत बोलने का काम किया था और कहा था कि इनको पता नहीं है कि संख्या कितनी है, और खुद नीतीश जी बोले थे कि बिहार में राजभर है। तो अब क्या लग रहा है, अलायंस में आप लोग हैं, अब पता चल गया है कि हैं बिहार में भी राजभर जाति के लोग हैं?
आज भी मैं अपनी शक्ति को बढ़ाने में लगा हूँ।
हम्म।
नीतीश जी कुमार जी का जो काम था वो कर दिए, उदय नारायण राजभर और सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के जो काम है अपना कर रही है।
हम्म। हम्म।
हम लोग अपनी शक्ति को बढ़ाने में प्रयास कर रहे हैं और 25 आते आते इतनी शक्ति को बढ़ा देंगे कि नीतीश जी क्या कोई भी दल मानने के लिए तैयार हो जाएगा कि बिहार के धरती पर रजवार, राजवंशी, राजभर, मंडल, चौधरी, परिहार, राजदो भी इतने शक्ति में रहता है कि बिना इसके लिए अब काम चलने वाला नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
हम लोग अपने शक्ति बढ़ाने में लगे हुए हैं।
तो देखिए, ये उदय राजभर जी थे और तमाम जो सवाल सोशल मीडिया के माध्यम से आप हमें पूछते हैं, उन तमाम सवालों को लेकर जो है इनसे पूछने का जो हमने काम किया है।
और एक बिहार में आपको बता दूं कि लगातार इनके पार्टी के खिलाफ भी जो कुछ लोग जब बढ़कर काम कर रहे हैं उस पर भी इन्होंने जवाब दिया है। पार्टी किस तरीके से 2025 में विधानसभा चुनाव को लेकर स्टैंड करेगी, किस तरीके से वो फाइट करेगी, इसकी पूरी रणनीति बनाई है। और 25 चुनाव से पहले आपको बता दूं कि जो उपचुनाव के उपचुनाव होने वाला है बिहार में पाँच सीटों पर, उन सीटों पे जो है दो ऐसी सीटें हैं, रामगढ़ और तरारी विधानसभा, जहां से ये सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी जो है अपना प्रत्याशी उतारेगी और दमखम के साथ चुनाव को जो है लड़ने का काम करेगी। हालांकि देखने वाला ये बात होगी कि आखिर किस तरीके से कैंडिडेट उतारे जाएंगे और क्या कुछ जो है कैंडिडेट उतारने के बाद असर होगा, ये तो देखने वाली बात।